ममता बेनर्जी के भरतिजे और टीमसी नेता अभिशेग बेनर्जी की पत्नी रुजीरा बेनर्जी भरती भरस्ता चार मामने में आज एडी के सौट लेक्स थी सीजियो कॉंप्लिक्स में पेश वी एडी ने उनिस सुभा 11 बजे तक पेश होने को कहाता लेकिन वा निधारिक समय की भीतर यानी सुभा 11 बजे से कुछ देल पहले ही रुजीरा सीजियो कॉंप्लिक्स पहुंची रुजीरा बैनर्जी की पेशी को लीकर आज सीजियो बड़ी संख्या में महिला पुलीस कर्मी तैनात की गई है पूरे इलाके को कड़ी सुरक्षा के साथ गेल लिया गया है अभिशेक बैनर जी की कमपरी लिफ्ट्स एंड बाउंस भरती घोटाले में पूस्टाच करनी के लिए एडी ने उन्हें तलब किया वहां से जाच करता का अनुमान है कि रुजीरा बैनर जी के खाते में भारी बरकम रकम गई है इसी सिलसिले में एडी ने उन्हें पूस्टाच के लिए बुलाया है आखिरकार एडी के पूस्टाच के बाद रुजुरिया बैनर जी को साड़े साथ गंटी से जादा के बाद उनको राहत मिली रोजिलिया बैने जी एडिय आफिस से बाहर आने की बात बिना किसी से बात किये वहां से गुजर गई से ममता बैनर जी के भरतीजे और टीमसी नेता अभिशेग बैनर जी की पत्मी रुजीरा बैनर जी भरती भर्षता चार मामने में आज एडि के सौट लेक स्तीज सीजियो कॉम्प्लिक्स में पेश हुई इडि ने उने सुबह 11 बजे तक पेश होने को कहा तर लेकिन वह निधारिक समय की भीतर यानी सुबह 11 बजे से कुछ देर पहले ही रुजीरा सीजियो कॉम्प्लिक्स पहुँची रुजीरा बैनर जी के पेशी को लेकर असीजियो कॉम्प्लिक्स में सुरक्षा बढ़ा दी गई बड़ी संख्या में महिला पुलीस कर्मी तैनात की गई है पूरे इलाके को कड़ी सुरक्षा के साथ गेल लिया गया है अभिशेक बैनर जी की कमपनी लिफ्स एंड बाउंस भरती घोटाले में पूस्ताच करने के लिए इडी ने उन्हें तलब किया वहां से जाच करताओं का अनुमान है के रुजीरा बैनर जी के खाते में धारी बरकम रकम गई है इसी सिलसिले में एडी ने उन्हें पूस्ताच के लिए बुलाया है आखिरकार एडी के पूस्ताच के बाद रुजुरिया बैनर जी को साड़े साथ गंटी से जादा के बाद उनको राहत मिली रोजिलिया बैने जी एडिय आफिस से बाहर आने के बाद बिना किसी से बात किये वहां से गुजर गई इ सुद्द्दी कर राहर आने के बाहर आili से था लिए बेत ही आने के बाहर आने के बाहर से दोझाया कि कैवे इस का बाहर